Hello friends and welcome to exam warriors. आज हम लोग बात करेंगे 16 सितंबर के current affairs की. इसमें हमने most important current affairs को सामिल किया है. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं सबसे पहला current affairs है और यह हमारे लिए खुशी की बात है कि Asia Cup 2013 का बिजेता जो देश है वो हमारा देश भारत है. भारत ने स्री लंका को 10 विकिट से हरा कर क्या है Asia Cup 2013 जीत लिया है. और इस मैच में क्या हुआ है हमारे देश यानि भारत के एक क्रिकेटर हैं जिनका नाम है शिमोहमद शिराज उन्होंने एक ही उबर में चार विकिट लेकर इस मैच में मैं रब्दा मैच का खिताब भी हासल किया. तो ये चीज याद रखेंगे हैं अगला देखते हैं अगला है किस राज ने फॆटवाल के विकास के लिए इस पेन के ला अगर पूछा जाये कहां है तो आप याद रखेंगे इस了 क्या याद रखेंगे पस्च्छिम बंगालने किया पाप्शिम-बंगाल के अगर सीयम की बात करें तो यहां पता होंगे कोल काता है कोल काता किस नदी के किनारे है अगर ऐसे पूछा जाता है तो भो भी आप बता देंगे हुगली नदी के किनारे है ठीक है चलिए अगला देखते हैं और अगला है रक्षा मंत्राले ने इतने करोड रुपए कि सैन ने साजो सामान की खरीद को मंजूरी दी अभी ह साल ही में हमारे रक्षा मंत्रा लेने क्या किया है सेन ने साजो सामान को खरीदना है ठीक है कि हमारे सेना के पास कुछ जो सामान है उनकी जरूरत है उनकी नीड है तो इसके लिए 45,000 करोड रुपए मंजूर किये गए ठीक है इतने 45,000 करोड रुपए मंजूर किये गए और क इसने ये रक्षा मंत्रारे ने मंजूर किये, अगला question है, अगला है crypto को जमीनी इस तर पर अपनाने में भारत का इस्थान कौन सा है, तो crypto currency जो होती है उसको अपनाने के लिए भारत का इस्थान अगर देखा जाए, में Infosys Infosys किस स्थान पर रही तो याद रखेंगे Infosys जो है the bird based companies की सूची में 64 स्थान पर है कौन सी company Infosys 64 स्थान पर रही अगर देखते हैं कहां आधी संकराचारे की 108 फिट उची प्रतिमा स्थापित की जा रही है तो ओंकारेश्वर में आधी गुरु संकराचारे की क्या करी जा रही है 108 फिट उची प्रतिमा इस्थापित की गई अगला देखेंगे किसके कारियालाई को ग्रह मंत्राले द्वारा राज भाषा कीर्थी पुरुषकार दिया गया तो नियंत्रक एवं महालेखा परिक्षक नियंत्रक एवं महालेखा परिक्षक की कारियालाई को क्या दिया गया राज भाषा कीर्थी पुरुषकार दिया गया ग्रह मंत्रालाई के द्वारा नियंत्रक महालेखा परिक्षक यानि भारत के कैग बर्तमान में कौल है तो वो याद रखेंगे GC मुर्मू है जो पहले जम्मू कस्मीर के क्या होते थे वो पहले जम्मू कस्मीर के होते थे उप गवर्नर ठीक है उप राज़ पाल अगला देखेंगे और important question है 16 सितंबर को एक दे मनाया जाता है इसे हम ओजोन दिबस कहते हैं ओजोन दिबस 16 सितंबर को मनाया जाता है इसकी theme भी हमारे लिए important है तो इसके लिए theme याद रखेंगे montarial montarial protocol fixing the ozone layer and reducing climate ये इसकी theme 2030 है ओजोन पर्त जो हो है वो सूरे से आने वाली UV rays यानि अल्ट्रा वाइलेट rays को क्या कर लेती है अब शोशित कर लेती है यानि खा जाती है जिससे कि ये अल्ट्रा वाइलेट rays हमारी प्रतिवी पर नहीं आ पाती और इन अल्ट्रा वाइलेट rays जो होती है हमारे सरीर के लिए क्या होती है हानिकारक होती जिससे skin cancer हो जाता है क्या हो जाता है skin cancer भी हो जाता है ठीक है इसकिन का इनसे ही हो जाता है अल्ट्रा बाइलेट रेज हमारे लिए थोड़ी हेलपफुल भी होती है अगर ये लो एमाउंट में होती है तो उस कंडिशन में हमारे सरीर में ये बिटामिन डी को फॉर्म करती है ठीक है अल्ट्रा बाइलेट रेज को पाइजाती है तो याद रखेंगे समताप मंडल में पाइजाती है ठीक इतनी चीज़ें हमें याद रखेंगें अगरा देखिये हाल ही में देश की पहली solar city का उधगातन खहां होगा तो अब क्या होगा मद्यप्रदेश में भारत की पहली solar city जो है इस्थापित की जाएगे भारत की पर्स्ट सोलर सीटी कहां इस्थापित की जाएगी MP में स्टार्ट की जाएगी ठीक है तो इस 16 सितंबर से जुड़े इंपोर्टेंट जो करेंट अफियर्स थे वो हम लोगों ने आज डिसकस कर लिए हैं 16 सितंबर से ठीक है कल हम लोग डिसकस करेंगे नेक्स्ट दी एनि 17 सेफ्टेंबर के इंपोर्टेंट करेंट अफियर्स ठीक है